तो हलो दोस्तों आज हम फिर से आगे है टिक टोक के वाइरल वीडियो का ट्यूटोरियल लेकर जैसा कि वीडियो देख सकते हैं तो आज हम इसी वीडियो का ट्यूटोरियल देने वाला हो इस टाप के वीडियो के कैसे बना सकते हैं इस टोक कि मैंने एक वीडियो बना चुका तो आपको काइनमस्ट अप्लिकेशन को ओपेन कर लेना है ऑपेन करनेक बाद पलसका इकन पर गुलिककर WATSON करना है 9 x16 का रेजव भीदिया कर लेना है मैंने एक वीड्यो का लिंकि डिस्क्रेप्शन framework में दिरख रखहे उस वीडियो को सलेक्ट करना सब्सक्राइब सब्सक्राइब अ meditation ख्रश्र पार्ट कुछ इसमतरते शूट किया गया है फिर से हमें वीडियो प्रेornарा क्लिक करना है ?P2 प्लेट कर देना है चाहिए कलिक कर देना है तुछ हमारा फर्ष्ट बीडियो कुछ इस त्रह से सूट किया गया है इसके वाद शिखेण वीडियो मेरा इहां से स्टाह्ट होगा यहां पर स्पीड कन पर आए यहां पर कर देना है यहां पर एक्ट्राप्र आयए हमें 0.5 कर देना है इसकेबाद यहां पर कुछ एक इーकुर नियुक पाइट फीर लेप कर सकते हैं इस तरह से विडियो में जो भी sound यहां पर आपको आजाएगा इसका बाद यहां तक यह लास्ट टक लेकर आना है जो आपने description से वीडियो काफी ध्यान से देखना पड़ेगा वीडियो के लिए पर क्लिक करना है क्लिक कर देना है तो आप देख सेथे मैंने रिमूब कर चुका हूं इसके बाद आपको करना क्या है कि suaउफ बाली वीडियो आपको यहां पर आज आएगा इसके बाद सिकेंद वाली बीडियो आपको प्रेश करकर रखना अई इस लिप इसके बीच में आपको लेकर आजाना है थर्मारा बीडियो कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा यहां पर sound add नहीं करना परगा क्योंको sound already add है इसके वाट लास्त तक पार्ट एक्स्टा दिख रहा है एक्स्टा पार्ट को ट्रेम टूराइट करते में इसके बाद आपको यहां बीच में transaction इफेक्ट देना है इसके बाद इस पर किलिक करना है इसके बाद transaction effect यहाँ पर देना है तो simple यहाँ पर आपको एक option मिल जाता है acceleration का click करना है और यहाँ पर आपको speed out कर देना है इसके बाद फिर से इस पर आना है acceleration पर आना है और यहाँ पर आपको speed in कर देना है फिर से इस पर आना है फिर से हमें एकसीलेशन पर आना है और येहां पर आप this speed राइट यार लेप्ट भी कर सकते हैं वीडियो हमरे यहां पर त्यार हो चुका है यहां पर आपको सावंट भी उड है करने के जरुद नहीं है साउंड भी एड हो चुका है अब आपको share पर किलिक करना है और यहां पर आपको HD 720p और 30 सेलेक्ट करने के बाद वीडियो को एक्सपोड कर देना है और इस वीडियो को आपको टिक टॉक के साउंड पर ही अपलोड आपको कर देना है